सोशल एक्टिविस्ट मेधा पाटकर काफी वक्त से नर्मदा बचावा अंदोलन से जुड़ी हुई है इस वक्त उनकी लताड़ी का सामना करना पड़ दा है केंदर सरकार और मोदी जी को लासल में प्रदान मंत्री मोदी सरदासर अरोवर डैम पे गयता है अपना शर्मदी बनाने के लिए लेकिन मेधा पाटकर ji ना अरोफ लगाया जी करकी जे एक दिन पहले ही करने तो मोदी can join प्रवावित है और तोसे जदा गाओं में उस नदी का पानी घुस गया है सरदा सरोवर डैम का और उनकी जिम्मेदारी कौन लेगा सिर्फ और सिर्फ एक आदमी को खुश करने के लिए तानाशाही की जा रही है मेरा पार्टकर जिन अपने फेस्बूक और ट्विटर पर ये बात की भी पुश्टी हो चुगी है कि अब 130 से ज्यादा गाओं में उसका पानी गया है और 2200 से ज्यादा परिवारों पर इस बात का असर पड़ा है जिसके बाद मेदा पांटकर जी ने कहा कि अभी तक उन लोगों को भी ठीक से नहीं बसाया गया जिन को सरदा सरोवर डै में जैसे वहाँ पर भीजन बारिश आई हो लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ जो भी कुछ किया गया सिर्फ और सिर्फ एक आदमी का हैफ्टी बाविले मनाने के लिए एक आदमी को खुश करने के लिए और यहां तक फिर लोगों को इस पर कमेंट आ रहे हैं कि ऐसा तो सरोवर डैम शुरू सही विवादों में रहा मेदा पाठ कर यह अंदोलन करती आई हैं नर्म का बचाओ अंदोलन और उसमें सरदा सरोवर डैम भी एक मुद्धा है तो चलिए दोस्तों फिलाल इस वीडियो के लेत नहीं आगे भी इसी तरह की देश-दुनिया के लिए बने रही है मेरे साथ चैम अधा दी